नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज की इस एपिसोड में इन्फोसिस स्टॉक को डिस्कस करेंगे। इन्फोसिस इस, इस समय 52 वीक हाई के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है। यहाँ ईयरली रेंज देखेंगे तो 52 वीक हाई के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है और ये सभी तब हुए जब इसके क्वार्टरली नंबर्स के बाद गाइडेंस एक्सपेक्टेशन को बीट करा है। अभी कहूंगा मैं कि जो शॉर्ट टर्म ट्रेडर हैं वो अपने एसएल को स्ट्रिक्टली फॉलो करेंगे। ट्रेंड स्ट्रांग है और ऑल टाइम हाई यहाँ से ओनली बहुत ज्यादा नहीं, ओनली सेवन टू एट परसेंट दूर है अपने ऑल टाइम हाई से और इट मे बी कि ये हिट होते हुए भी दिख सकता है। सबसे पहले इसके यहाँ देखेंगे कि Infosys hits new high F Y twenty five guidance has Kalki alive for the IT sector, जैसे एक कॉमन एडिटोरियल दिख रहा है। इंडिविजुअल कुछ भी नहीं है, गाइडेंस एक्सपेक्टेशन के बीट के बाद ही ये ट्रेंड दिखा है। टेक्निकल काफी आउट परफॉर्मिंग रहा है, डिलीवरी देखेंगे तो काफी बेटर रहा है, आज का वॉल्यूम काफी नॉमिनल रहा, लेकिन टेक्निकली जैसा इसने अपने प्रीवियस कंसोलिडेट जोन वाले ब्रेकआउट को करा और रिट्रेस करा प्रीवियस डे के लो को, यानी शॉर्ट टर्म में 1790 सपोर्ट है। शॉर्ट टर्म में अगर ये ब्रेकडाउन हुआ तो 1700 भी दिख सकता है। अगर ये लेवल रिस्पेक्ट हुआ तो 1840 से लेकर के 1920 जो ऑल टाइम हाई का लो हाई है, ये दो लेवल्स को टच करते देख सकता है। और ये मैं इसीलिए भी कह रहा हूं क्योंकि सेम एज इट इज जैसा इंडाइसेस परफॉर्म कर रहा है उसके इंडाइसेस अभी भी देखेंगे तो प्रीवियस डे के लो के नीचे है और ऐसे में इन्फोसिस ने प्रीवियस डे के लो को ब्रेकआउट मतलब लो को रिस्पेक्ट करके ऊपर गया, यानी जो स्टॉक ये है ये अपने सेक्टर को आउट परफॉर्म कर रहा है। तो शॉर्ट टर्म में क्या 1790 के नीचे वीकनेस आएगा और अगर ये लेवल रिस्पेक्ट किया तो 1940 भी।